डेट है आज 2 नवंबर 2021। ये सब टॉपिक कवर करेंगे इस क्लास में। फर्स्ट टॉपिक है वर्ल्ड हेरिटेज मैरीन प्रोग्राम। ये यूनेस्को का एक प्रोग्राम है, रिसेंटली न्यूज में है। यूनेस्को क्या है? यूनाइटेड नेशन की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है यूनेस्को। ये world wide world heritage site भी डिक्लेयर करती है और वर्ल्ड हेरिटेज मैरीन प्रोग्राम भी चलाती है। जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है वो देखो डिफरेंट है, उसमें कोई भी फिजिकल, मान लो कोई नेचुरल साइट है या कोई मॉन्यूमेंट्स बना हुआ है, उसको ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर कर देती है। उसकी अगर कोई यूनिक क्वालिटी होती है, मान लो कल्चरल क्वालिटी है या कोई फिजिकल यूनिक क्वालिटी है, तो उस बिल्डिंग को या किसी नेशनल पार्क को world heritage world heritage site declare कर देगी। फिर उसको प्रोटेक्शन के लिए ये सपोर्ट प्रोवाइड करती है उस कंट्री को। उस कंट्री में ही रहती है वो साइट, तो उठ के थोड़ी ना कहीं पे चली जाएगी। लेकिन उसकी जब वर्ल्ड हेरिटेज साइट का स्टेटस दे दिया जाता है तो उसमें देखो वर्ल्ड से टूरिज्म भी आते हैं, मतलब टूरिस्ट टूरिस्ट भी आते हैं, टूरिज्म सेक्टर को भी प्रमोशन मिलता है इसकी वजह से। जो ये वर्ल्ड हेरिटेज मैरीन प्रोग्राम है, ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट का जो प्रोग्राम है उससे अलग है। ये देखो, ये भी ग्लोबल कलेक्शन होता है यूनिक ओशन प्लेसेस का। ओशन के आसपास, समुद्र के आसपास, कोस्टल एरियाज में लगभग ट्रॉपिक्स से लेके पोल्स के बीच में जो साइट्स होती हैं उनको डिक्लेयर करती है ये वर्ल्ड हेरिटेज मैरीन प्रोग्राम के अंदर। ट्रॉपिक्स और पोल्स का मतलब ये है, ये हमारी अर्थ है, ये भूमध्य रेखा है, यानी कि अर्थ के बीचों बीच वाली रेखा जिसे जीरो डिग्री इक्वेटर भी बोलते हैं इंग्लिश में, equator, E Q U A T O R. और इसके 23 and half north and south में 23 एंड हाफ डिग्री, यानी कि साइड साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ में, साढ़े तेईस डिग्री साउथ में, इस दोनों के बीच में ये ट्रॉपिक है और ये पोल्स है, ये नॉर्थ पोल और ये साउथ पोल अर्थ का, पता ही है आपको। तो ट्रॉपिक से लेके अर्थ के बीच में कोई भी साइट है ऐसी ओशियन प्लेसेस है उसको डिक्लेयर करती है। अभी 37 कंट्रीज में 50 यूनिक ओशियन प्लेसेस को डिक्लेयर किया हुआ है इस लिस्ट में, जिनकी यूनिक मैरीन बायोडाइवर्सिटी है, सिंगुलर इकोसिस्टम है, यूनिक जियोलॉजिकल प्रोसेस है या इनकम्पेरेबल ब्यूटी है। मतलब बहुत ही सुंदर साइट है, कोई कोई नेशनल पार्क है या कोई मान लो कोई ऐसी साइट है जिसकी अपनी यूनिक ही सिग्निफिकेंस है, ओशन प्लेसेस है, यानी कि ओशन समुद्र के साथ लगता है। जैसे इंडिया में केवल एक ही साइट डिक्लेयर की गई है, वो है Sundarban national park. Sundarban national park है भाई साहब वेस्ट बंगाल में, आपको पता ही होगा सुंदरबन। यहाँ पे मैंग्रोव फॉरेस्ट पाया जाता है, मैंग्रोव फॉरेस्ट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। M A G R O V E, mangrove forest पाया जाता है, मैंग्रोव के जंगल बोलते हैं हिंदी में। ये भाई साहब ऐसे होते हैं मैंग्रोव फॉरेस्ट, ये इनकी जड़ें पानी में डूबी होती हैं और पानी में ये उगते हैं, पानी होता है इनमें भरा है आसपास, तो इनको मैंग्रोव फॉरेस्ट बोलते हैं।
नेक्स्ट टॉपिक है protocol to prevent human trafficking. ये शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की एक मीटिंग हुई है रिसेंटली इंडिया में, न्यू दिल्ली में। न्यू दिल्ली में हुई है नाइनटीन, ये नाइनटीन्थ मीटिंग हुई है, उन्नीसवीं मीटिंग। इसमें ये प्रोटोकॉल अडॉप्ट किया। प्रोटोकॉल का मतलब है एक एग्रीमेंट साइन किया कि ये कॉपरेशन करेंगे। किस चीज़ में कॉपरेशन? कॉपरेशन मतलब सहयोग, सहयोग बढ़ाएंगे एक दूसरी कंट्री का, जितने भी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी मेंबर कंट्री हैं। फिलहाल इसके देखो नौ मेंबर हैं, ये सब कॉपरेट करेंगे ह्यूमन ट्रैफिकिंग से बचने के लिए, स्पेशली वुमन और चिल्ड्रन की। देखो ह्यूमन ट्रैफिकिंग का मतलब क्या है, ये जो ट्रैफिकिंग लिखी हुई है ये ट्रैफिक सेम स्पेलिंग है जो रोड पे ट्रैफिक लगता है, लेकिन अगर ह्यूमन ट्रैफिकिंग की बात की जाए तो मतलब है कि वुमन मतलब इंसान का, महिला या औरत या बच्चे का सेल परचेज करना, उन्हें ट्रांसफर करना दूसरी जगह पे फोर्सफुली, यानी कि बल के रूप पे या धमका के डरा के उन्हें किसी दूसरे प्लेस पे भेज देना या गुलामी करवाना, ये सब कुछ आता है ह्यूमन ट्रैफिकिंग में। इसकी डेफिनेशन प्रॉपर हम देखेंगे इसके टॉपिक के लास्ट में। तो ह्यूमन ट्रैफिकिंग को रोकना और इससे लड़ना, कॉम्बैट करना, ये प्रोटोकॉल अडेप्ट किया है नाइनटीन्थ मीटिंग में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की। ये प्रोसिक्यूटर जनरल्स की नाइनटीन्थ मीटिंग है। इसके जो करंट चेयरमैन है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के, वो है तजाकिस्तान। तजाकिस्तान एक कंट्री है, देश है भाई साहब। कहाँ पे ये सारे देश देखेंगे जो भी इसके मेंबर है। ये तजाकिस्तान, ये चाइना दिखाई दे रहा है, चाइना से लगता है बॉर्डर तजाकिस्तान का, ये ग्रीन कलर का तजाकिस्तान है। इसके मेंबर कितने भाई साहब, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है क्या, कब बनी, देखो इसके बारे में स्पेशल लेक्चर बना हुआ है, अदर इंपॉर्टेंट टॉपिक की प्लेलिस्ट में मिल जाएगा आपको, वहां पे जाके देख सकते हो। इसमें हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे इसको। ये शंघाई बनाया गया था 2001 में। उस टाइम पे Russia, China, Kyrgyz Kyrgyz Republic, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Tajikistan, Uzbekistan इसके मेंबर थे। बाद में इसके मेंबर और बढ़ गए, बाद में आठ मेंबर हो गए। 2021 से पहले इसके आठ मेंबर थे। इंडिया, कजाकिस्तान, चाइना, किर्गिस्तान या किर्गिज रिपब्लिक बोल लो, पाकिस्तान, रसिया, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान। और 2021 में इसका नौवां मेंबर ईरान और हो गया है, ईरान। ये सारे मेंबर देखो यहाँ पे हैं, ये इंडिया, ये पाकिस्तान, ये आपका चाइना, तजाकिस्तान, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, ये आपका ईरान यहाँ पे, और ये रसिया, ये मेंबर है भाई साहब इसके, और ये उज्बेकिस्तान, ये इसके मेंबर हैं, नौ मेंबर है टोटल। इंडिया को देखो 2005 में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जर्वर मेंबर बनाया गया था, मतलब फुल मेंबरशिप, फुल मेंबरशिप नहीं थी इंडिया के पास 2017 से पहले। 2017 में फुल मेंबर बनाया गया इंडिया को, पाकिस्तान को भी साथ में फुल मेंबर बनाया गया जब 2017 में इंडिया बना था इसका फुल मेंबर। इसका हेडक्वार्टर बीजिंग में, चाइना की कैपिटल है राजधानी बीजिंग, वहां पे। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन से कंफ्यूज नहीं होना है, शंघाई भी एक सिटी है कहाँ पे, चाइना में, लेकिन इसका हेडक्वार्टर है बीजिंग में। इसका एक सेंटर है R A T S, RATS, regional anti terrorist structure. ये एक सेंटर है जो टेररिज्म है, आतंकवाद है, उससे निपटने के लिए ये काम करता रहता है कि आतंकवाद को कैसे रोका जाए। ये इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? उज्बेकिस्तान की कैपिटल है ताशकंद। ताशकंद में इसका हेडक्वार्टर है रेट्स का। ये किसी का पार्ट है, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का ही परमानेंट ऑर्गन्स है, जो टेररिस्ट एक्टिविटीज को रोकने के लिए काम करता है। इसका जो सबमिट है, मीटिंग है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की एनुअली होती है हर साल, और इसकी जो चेयरमैनशिप है, मतलब जो इसका अध्यक्ष रहेगा शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का, वो रोटेशन बेसिस ईयर वाइज हर साल बदलती रहती है। अगर इस बार तजाकिस्तान के पास है तो फिर अगले साल दूसरी कंट्री के पास, फिर ऐसे नौ कंट्रीज में घूमती रहेगी ये। ह्यूमन ट्रैफिकिंग का मतलब क्या है? ह्यूमन ट्रैफिकिंग का मतलब है इसमें इन्वॉल्व होता है recruitment, transportation, transfer, harbouring, receipt of person. मतलब पर्सन को ही एक जगह से दूसरे जगह पर ट्रांसफर करना, या उसका किसी चीज़ के लिए रिक्रूटमेंट भर्ती करना, या उसका मान लो बल, फोर्स के बल पे थ्रेट धमका के उसका, या कोर्सन का कोई भी फॉर्म हो सकता है। कोर्सन का मतलब है फोर्स, कंपेल करना, किसी को जबरदस्ती किसी पर दबाव बनाना। तो एक्सप्लोटेशन के पर्पज से उसका शोषण करने के लिए उसको ट्रांसफर करना या किसी जगह पे रखना। एक्सप्लोटेशन में देखो कुछ भी आ सकता है, शोषण करना एक्सप्लोटेशन का मतलब होता है। एक्सप्लोटेशन में होता है देखो किसी से प्रोस्टिट्यूशन कराना, मतलब वैश्यावृत्ति करवाना किसी औरत से, या उसका सेक्सुअल एक्सप्लोटेशन करना, या उस पर फोर्स लेबर कराना, जबरदस्ती उससे काम कराना या कोई सर्विस कराना, या स्लेवरी या कोई प्रैक्टिस हो सकती है जो सिमिलर टू स्लेवरी होती है। स्लेवरी का मतलब होता है गुलामी या दासता, किसी को अपना गुलाम बना के रखना। सर्विट्यूड का मतलब भी एक फॉर्म है स्लेवरी की ही। रिमूवल ऑफ ऑर्गन, या किसी का देखो जबरदस्ती बॉडी से कोई ऑर्गन हटा दिया, यानी कि किडनी निकाल के बेच दी, ये भी किस में आता है? एक्सप्लोटेशन में आता है। तो ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग में आते हैं सारे। नेक्स्ट है सागर निधि। सागर निधि एक जहाज है भाई साहब, पानी वाला शिप, इंग्लिश में बोलते हैं पानी के जहाज को शिप। तो ये ओशन रिसर्च वेसल है, मतलब ओशन में, समुद्र में रिसर्च करने के लिए, खोज करने के लिए शिप का यूज किया जाता है, जिसका नाम है सागर निधि। अभी union minister of earth science है जो हमारे, उन्होंने विजिट किया है इसमें। ये है भाई साहब शिप, जहाज पानी का, सागर निधि इसका नाम है। ये इससे पहले देखो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस ने समुद्रयान मिशन लॉन्च किया था चेन्नई से, इसके बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया अलग लेक्चर में। और देखो ये जो ओशन मिशन है, जो deep ocean mission, deep ocean mission का ही पार्ट है समुद्रयान मिशन, तो इन दोनों के बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। उसी का देखो ये उसी में एक तरह से सपोर्ट करेगा समुद्रयान मिशन में ये सागर निधि शिप। ये 2008 में कमीशन किया गया था, कमीशन का मतलब है स्टार्ट किया गया था हमारे इंडियन नेवी में, ये कंडक्ट मतलब कमीशन कर दिया था मैरीन रिसर्च प्रोग्राम के लिए। मैरीन का मतलब जहां पे आ जाए ओशन की बात हो रही है, समुद्र में रिसर्च करने के लिए काम करते हैं इसका। इससे पहले देखो दो और वेसल ऑलरेडी इंडक्ट कर चुके हैं, कमीशन कर चुके हैं। सागर पूर्वी नाम का एक ऐसा ही शिप है पानी का जहाज, और सागर पश्चिमी, ये थर्ड रिसर्च वेसल है जो स्टार्ट किया है अभी, जिसकी ऑपरेशन ये वेसल देखो बहुत सारी रिसर्च करने की कैपेबल है, जैसे जियो साइंटिफिक, मेट्रोलॉजिकल, मेट्रोलॉजिकल का मतलब है वेदर से रिलेटेड, यानी कि मौसम की जानकारी इकट्ठा करना, या ओशनोग्राफिक रिसर्च कर सकता है। ओशन में, समुद्र में मान लो कोई मिनरल्स ढूँढने के लिए, खनिज खनिज पदार्थ वगैरह या एनर्जी रिसोर्सेज, पेट्रोलियम, डीजल वगैरह ढूँढने के लिए ये up to ten thousand nautical miles तक ये विजिट कर सकता है, कैपेबिलिटी है इसकी, यानी कि ब्लू वाटर कैपेबिलिटी को ये सपोर्ट करेगा। टेन थाउजेंड नॉटिकल माइल्स का मतलब होता है एक नॉटिकल माइल्स में one point eight five two kilometre होते हैं, तो किलोमीटर में आ जाएगा लगभग 19,000 किलोमीटर की यात्रा कर सकता है, 45 डेज तक ये यात्रा कर सकता है, इतनी कैपेबिलिटी है इसकी। और ब्लू वाटर कैपेबिलिटी को जो सपोर्ट करेगा, इसका मतलब ये है कि भाई साहब ओशन में एक तरह से हाई सीज में इंडिया का जो नेशन का हमारा होम पार्ट है, जैसे समुद्र के किनारा हमारा ये है इंडिया का, तो इंडिया के एक समुद्र के किनारे से दूर ऑपरेट कर सकता है हाई सी में। हाई सी का मतलब है कि हमारे कोस्टल एरिया से बहुत दूर तक ये रिसर्च कर सकता है, तो एक तरह से ब्लू वाटर कैपेबिलिटी को इंक्रीज करेगा। पहली बार ऐसा हुआ है इंडिया ने देखो 66 डिग्री जो साउथ लेटीट्यूड है अंटार्कटिका वाटर्स में, वहां पे देखो ये गया वेसल्स रिसर्च की शिप ने 11 स्टॉर्म को फेस करते हुए, स्टॉर्म का मतलब वहाँ साइक्लोन चक्रवात आए ग्यारह, बहुत तगड़ी बारिश वगैरह हो ही रही है वहाँ पे, 73 ये एन एम पर हावर मीटर की विंड स्पीड चल रही है, मतलब बहुत तेज़ी में विंड स्पीड चल रही है। इस वाले एरिया की बात हो रही है, ये देख रहे हो आप, ये हमारा इंडिया है, यहाँ पे देखो ये लगभग 60, ये है आपका 23 and half degree latitude, और यहाँ पे आओगे लगभग ये जाएगा 66 डिग्री साउथ लेटीट्यूड, ये सदर्न हेमिस्फीयर है ना, तो यहाँ पे ये अंटार्कटिका कॉन्टिनेंट है। तो इस वाले एरिया में रिसर्च करने के लिए यहाँ पे देखो ये वेस्टर्ली विंड चल रही है, मतलब वेस्टर्ली विंड चल रही होती है, पश्चिमी देखो ये ईस्ट है और ये वेस्ट है, तो वेस्टर्न साइड से जो विंड आ रही होती है, विंड मतलब हवा, तो ये विंड बहुत ही स्पीड में चल रही होती है यहाँ से। इनको आपने पढ़ा भी होगा, 40 डिग्री लेटीट्यूड पे बोलते हैं इनको, 40 50 पे बोलते हैं अलग नाम से, सिक्सटीज़ पे बोलते हैं श्रिंकिंग, ऐसे नाम अलग अलग नाम है इनके, आपने पढ़ा होगा ज्योग्राफी में। तो इन विंड को झेलते हुए इसने रिसर्च की है इस सागर निधि वेसल ने। इसे मैं इरेज कर लेता हूँ, ये फिर भी काम में आएगा मैप। और मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस ने देखो प्रेजेंटली अभी सिक्स शिप हैं जिनके मतलब ओशन रिसर्च के लिए जिनका काम किया जाता है। सागर निधि, सागर मंजूषा, सागर कन्या, सागर संपदा, सागर तारा, सागर अन्वेषिका, ये हैं जो मैनी ओशन स्टडीज़ के लिए यूज किए जाते हैं, ओशन ऑब्जर्वेशन के लिए। तो इस शिप का जो यूज किया जाएगा रिसर्च वेसल का, इसके क्या सिग्निफिकेंस है, क्या इंपॉर्टेंस है। देखो एक तो ये हमारी ब्लू इकोनॉमी को सपोर्ट करेगा। ब्लू इकोनॉमी का मतलब है समुद्र में देखो मछली उत्पादन भी होता है, समुद्र में कोई घास वगैरह या कोई ऐसी मेडिसिनल प्लांट उगा सकते हैं या कोई और ओशन की जो एक्वाकल्चर है वो कर सकते हैं, उसको सपोर्ट करेगा एक तो ये रिसर्च करने में। और डीप ओशन मिशन जो चला रखा है इंडिया ने डीप ओशन मिशन का मतलब ये है गहरे समुद्र में जाके कुछ रिसर्च करना। मान लो कोई पेट्रोलियम डीजल मिल जाए जो हमारी एनर्जी की डिमांड पूरी हो जाए, बाहर देश से हमें ना इंपोर्ट करना पड़े, आयात ना करना पड़े पेट्रोल डीजल जो हम यूज करते हैं। जो सुनामी मॉनिटरिंग सिस्टम है उसको भी देखो एक तरह से लॉन्च करने में ये सहायता करता है। जब हम शिप के जरिए समुद्र में रिसर्च करेंगे तो हमें पहले से पता चल जाएगा कि अब सुनामी आने वाली है, कि सुनामी की पहले से ही पता चल जाएगा। और जो कोस्टल एरियाज में सुनामी आने से हमारे जो नुकसान होता है वो नुकसान को बचा सकते हैं पहले ही वार्निंग देके। गैस हाइड्रेट्स वगैरह या माइनिंग वगैरह ढूँढने के लिए काम आ सकता है। गैस हाइड्रेट्स मतलब वही गैस है भाई साहब, कोई सी गैस मिल सकती है। और साइंटिफिक एविडेंस मिल सकते हैं ओरिजिन ऑफ लाइफ के, कि लाइफ का ओरिजिन कैसे हुआ, जीवन की उत्पत्ति कैसे हुई अर्थ पे, इसके भी कुछ प्रूफ मिल सकते हैं। एविडेंस मतलब प्रूफ, सबूत मिल सकते हैं। कुछ क्रोनिक डिसीज ऐसी हो सकती हैं, उनके क्योर करने के लिए दवाई कुछ मिल सकती है। तो ये रिसर्च में कुछ ऐसा इसमें रिसर्च किया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है इंडियन नेवी फ्राइगेट्स तुसिल। देखो फ्राइगेट बोलते हैं जो लड़ाकू जहाज होते हैं, लड़ाई में जो काम आते हैं। तो इंडियन नेवी का ये फ्राइगेट है, लड़ाकू विमान या युद्धपोत बोल सकते हो। इसका नाम है तुसिल। ये भी इसका नाम है P double one thirty five point six class का ये क्लास है इसकी। जैसे अलग अलग क्लास के लड़ाकू विमान होते हैं, जहाज होते हैं ये पानी वाले, तो ये इस क्लास का है। ये सेवन्थ इंडियन नेवी फ्राइगेट है, मतलब सातवां है ये तुसिल जिसका नाम है। ये लॉन्च कहाँ से किया है? रसिया में जगह है कालिनगार्ड, कालिनग्राड, यहाँ पे यांतर शिपयार्ड है, वहाँ से ये लॉन्च किया है। ये कुछ इस टाइप का है भाई साहब, ये तुसिल युद्धपोत फ्राइगेट्स। इंडिया और रशियन गवर्नमेंट ने दोनों ने 2016 में एग्रीमेंट साइन किया था, दोनों ने मिलकर इसको बनाया है। इसमें चार ऐसे बनाए हैं इस क्लास के, दो इंडिया के लिए और दो रसिया के लिए बनाए हैं ये ऐसे। ये रसिया ने डिजाइन किए थे इंडियन नेवी के लिए, जिसका नाम तुलसिल रखा इंडिया के लिए। तुसिल का मतलब होता है, ये संस्कृत वर्ड है, संस्कृत भाषा का एक शब्द है। तुसिल का मतलब है प्रोटेक्टर शील्ड, मतलब प्रोटेक्ट करना, बचाना, प्रोटेक्टर शील्ड होगी, बचाने वाली शील्ड जो होती है। ये जो project double one three five point six है, इसको तलवार क्लास भी बोलते हैं इस क्लास को। ये क्लास है इसकी, अलग अलग क्लास के ये होते हैं लड़ाकू विमान, तो इसकी क्लास को तलवार क्लास भी बोलते हैं, या एक class of guided missile frigates, मतलब लड़ाकू विमान की क्लास होती है। ये देखो एज ए मॉडिफाइड किया गया है क्रीवाक थर्ड क्लास फ्राइगेट्स की तरह, जिसका मेन बेसिस रसिया में है। और ये इस तरह के सिक्स तलवार क्लास फ्राइगेट्स हैं जो अभी सर्विस देते हैं इंडिया को। सिक्स ऐसे हैं लड़ाकू जो युद्धपोत हैं, जो ये वेसल हैं। ये शिपें हैं जो, ये देखो इंडिया और रशिया वीपन्स का कॉम्बिनेशन है। इसमें बहुत सारे सेंसर लगे होते हैं और इसमें देखो ऑपरेट हो सकता है लिटोरल और ब्लू वाटर में। लिटोरल देखो एक एरिया का नाम है, जैसे कोस्टल एरिया होते हैं, लिटोरल एरिया आपने पढ़े होंगे, ओशनोग्राफी का चैप्टर पढ़ा होगा ज्योग्राफी में, इसके बारे में अलग से हम डिस्कस करेंगे कभी लेक्चर लेके, जब ओशन की ये ओशनोग्राफी के बारे में हम पढ़ेंगे पूरी। यहाँ पे जैसे continental shelf area, continental rise, continental slope, इसके बारे में सारा डिटेल से डिस्कस करेंगे। बस ये जान लो कोस्टल एरियाज के पास है लिटोरल जोन, जहाँ पे हाई टाइड और लो टाइड के बीच वाला एरिया को वो लगभग बोलते हैं। तो ये स्टील्थ टेक्नोलॉजी पे डेवलप किया गया है, जो अभी जो जिसकी बात कर रहे हैं हम, जो तलवार क्लास का और जिसका नाम है ये तुसिल, जो फ्राइगेट्स है, यानी कि युद्धपोत है, जो लड़ाकू जहाज है, जो स्टिल्थ टेक्नोलॉजी का। और स्टिल्थ टेक्नोलॉजी का मतलब क्या है, देखो ये क्या है, जब भी कोई मान लो इंडियन टेरिटरी के आसपास कोई जहाज आ रहा है, ऐसा समुद्र का मतलब पानी का जहाज, तो कोई लड़ाकू विमान है, कोई भी मान लो इक्विपमेंट आ रहा है, तो उसे क्या है ना रेडार के जरिए डिटेक्ट करते हैं। डिटेक्ट का मतलब देखते हैं, पता लगाता है कि कोई हमारी तरफ कोई युद्धपोत तो नहीं आ रहा है या कोई ऐसा शिप तो नहीं आ रहा है हमारी मतलब कोस्टल एरियाज की तरफ, तो ये रेडार से पता लगाते हैं। रेडार के बारे में स्पेशल लेक्चर बना हुआ है साइंस एंड टेक्नोलॉजी की प्लेलिस्ट में, तो वहाँ पे जाके आप देख सकते हो पूरा डिटेल में कैसे काम करता है रेडार। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी। इसमें देखो जैसे आपने देखा होगा बचपन में एक लेजर लाइट होती थी ना, रेड रेड सी लाइट निकलती थी रात में, उसे जलाते थे, तो ऐसी लेजर लाइट वगैरह निकालते हैं इसमें से और ये टकरा के वापस आ जाती है। तो इससे डिस्टेंस भी पता लगा लेते हैं कितनी डिस्टेंस पे, और ये भी पता लगा लेते हैं हाँ कोई शिप या जहाज आ रहा है। लेकिन भाई साहब ये ऐसा है स्टिल्थ टेक्नोलॉजी पे, स्टिल्थ का मतलब है कि ये बच सकता है उससे, रेडार से भी बच सकता है, ये रेडार के हाथ में नहीं आएगा। और इसका मतलब स्टिल्थ टेक्नोलॉजी जो लो ऑब्जर्वेशन टेक्नोलॉजी, यानी कि इसको ना पता नहीं लगा सकते इंफ्रारेड से, रेडार से, सोनार से या कोई और डिटेक्शन टेक्नोलॉजी है, तो ये बच भी सकता है रेडार की आंखों से। नेक्स्ट है कि ये लॉन्ग स्टैंडिंग ट्रेडिशन है जो military technical cooperation between India और रशिया, इसको भी एक तरह से हाईलाइट करता है, प्रमोट करता है। और इंडियन ओशियन रीजन है उसमें देखो हमारी इंडियन नेवी की कैपेबिलिटी को तो बढ़ाएगा ही ये, जब हमारी इंडियन नेवी के पास होगा ये ऐसा युद्धपोत। नेक्स्ट है फिट इंडिया प्लॉग रन। ये देखो एक कैंपेन है, अभियान है, जो फिट इंडिया मूवमेंट चला रखा है हमारे इंडियन गवर्नमेंट ने। फिट इंडिया मूवमेंट के अंदर ये फिट इंडिया प्लॉग रन, ये जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम है जो हमारी कैपिटल में न्यू दिल्ली में, वहाँ से चला है संडे मॉर्निंग में 31 अक्टूबर को। ये फिट इंडिया प्लॉग रन जो फिट इंडिया मूवमेंट का है, फिट इंडिया मूवमेंट में ये, ये देखो हेल्थ स्वस्थ रहे सब, इस पे जोर दिया जाता है। और इसी के अंदर फिट इंडिया प्लॉग रन का मतलब है कि भाई साहब इसमें भागते भागते हुए आप कूड़ा जो है वो साफ करें। ये देखो रनिंग कर रहे हैं, रनिंग करते करते जो आसपास कूड़ा वगैरह पड़ा है उसको उठाते हैं, यानी कि क्लीनलीनेस भी रहे और स्वच्छ भी रहे और स्वस्थ भी रहे आदमी, स्वच्छता भी रहे आसपास और स्वच्छ भी रहे, फिटनेस भी रहे और क्लीनलीनेस भी, दोनों पर फोकस किया जाता है। यानी कि जॉगिंग करते हुए लिटर को, कूड़े करकट को इकट्ठा करना, कलेक्ट करना, जो भी पार्टिसिपेंट इसमें होते हैं। ये 1 अक्टूबर को स्टार्ट हुआ था लगभग, और ये क्लीन इंडिया कैंपेन अभी ये ख़त्म हुआ है।
जो रिपु दामन नाम के एक आदमी है, उन्हें बोला जाता है प्लोगमैन ऑफ इंडिया, क्योंकि इन्होंने देखो 500 ग्रुप मेंबर ग्रुप को गाइड किया था कि एक वार्म अप करते हुए, एक्सरसाइज एक्सरसाइज करते हुए आप जो प्लास्टिक फ्री प्लेज लेनी है आपको, कि जो भी आसपास आपके प्लास्टिक पड़ी हुई है उसको इकट्ठा करना, कलेक्ट करना, इन्वायरमेंट से प्लास्टिक को हटाना है, कि आप जॉगिंग भी करते रहो और कचरे को साफ भी करते रहो। बस इसमें इतना याद रखना है। नेक्स्ट है Lakhpati self help group woman. देखो जे ये क्या है, हेल्थ से रिलेटेड जीएस पेपर टू के लिए इंपॉर्टेंट है ये, और जो हमने डिफेंस से रिलेटेड पढ़े वो हमारे जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है। जो तुसिल नाम का पढ़ा हमने वो ऊपर जो फ्राइगेट है, और उससे पहले हमने एक और पढ़ा था डिफेंस रिलेटेड शिप हमारा जो है सागर निधि, वो भी हमारा जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है और prelims के लिए भी। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। जो Lakhpati self help group woman, ये जीएस पेपर टू के लिए इंपॉर्टेंट है और प्रीलिम के लिए इंपॉर्टेंट है। ये लखपति सेल्फ हेल्प ग्रुप का मतलब क्या है, देखो सेल्फ हेल्प ग्रुप क्या होते हैं पहले ये जानो आप। S H G self help group मान लो ये ग्रुप कोई 10-20 आदमी 50 आदमी इकट्ठा होके आ गए, उन्होंने एक ग्रुप बना लिया समूह, अब ये खुद की हेल्प करेंगे, उसी को बोलते हैं सेल्फ हेल्प ग्रुप। मान लो किसी को लोन चाहिए, इकट्ठा पैसा इकट्ठा करेंगे, बैंक में जमा करेंगे, बैंक लोन भी देगा। अगर इन्होंने लोन लेना मान लो तो इन पे कम ब्याज में इन्हें लोन मिल जाएगा, क्योंकि सेल्फ हेल्प ग्रुप बना के इन्होंने बैंक में पैसा जमा किया है। और किसको लोन देना किसको नहीं देना इसके मेंबर खुद डिसाइड करेंगे, इसको देना नहीं देना, ये भर पाएगा वापस नहीं भर पाएगा, वापस लोन चुकाएगा नहीं, यानी कि खुद की हेल्प खुद ही करना। ये ग्रुप हो गया। ये वुमन के जो महिलाओं के सेल्फ हेल्प ग्रुप है, ग्रुप है जो, इन ग्रुप को लखपति बनाना एक हाउस होल्ड को, यानी कि प्रत्येक हाउस होल्ड एक घर को लखपति बनाने का मतलब है कम से कम उनके घर में एक लाख रुपए पर एनम इनकम हो। तो ऐसी वुमन जो महिलाएँ हैं जो खुद का घर का ट्रेडिशनल कोई काम करती हैं उसको सपोर्ट करना इसका काम है। मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट ने ये प्रोग्राम अभी लॉन्च किया है ताकि वुमन को सपोर्ट किया जा सके। ये देखो भाई साहब, जैसे विलेज एरियाज में गांव में ये, ये बना रही है भाई साहब, इसे डलिया वगैरह भी बोलते हैं, या देखो ये बना रखे हैं जो टोकरे वगैरह टाइप के, ये बांस वगैरह से बनाते हैं या बम्बू वगैरह। ये रीजनल मतलब रूरल एरियाज में बनाते हैं। इनकी लाइवलीहुड सिक्योर करना इसमें मेन मकसद है, मतलब इनके काम को एक तरह से प्रमोट करना। ये आएंगी, इन्हें मार्केट मिलेगी, ये सपोर्ट करेंगे इनको। मान लो कोई पैसे की कमी है तो सेल्फ हेल्प ग्रुप बना के इन्हें क्रेडिट फैसिलिटी प्रोवाइड करना, ये सब उसमें काम किया जाएगा। यानी कि जो मिनिस्ट्री है रूरल डेवलपमेंट वाली, इनकी लाइवलीहुड का सपोर्ट करेगी। लगभग 25 million rural self help group हैं वुमेन के, उनकी नेक्स्ट टू ईयर में एक मिलियन में 10 लाख होता है, यानी कि लगभग ढाई crore rural self help group women है, उनको प्रमोट किया जाएगा इसमें। नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन है, ये एक तरह से देखो इसको सपोर्ट करने में काम करेगा। इसमें छः हज़ार सात सौ अड़सठ ब्लॉक्स हैं जो अभी आइडेंटिफाई किए गए हैं पूरे इंडिया में। इनमें लगभग 7.7 करोड़ वुमन है जो 70 लाख सेल्फ हेल्प ग्रुप के अंदर आती हैं, इनको मोबिलाइज किया जाएगा इस प्रोग्राम के अंदर।
इसमें लगभग eighty thousand crore rupees annually provide किए जाएँगे। इस मिशन के अंदर जो पुअर वुमन है उनको डिफरेंट क्रॉस सेक्शन क्लास से जो आती हैं या सेल्फ हेल्प ग्रुप में जो पार्टिसिपेट करती हैं, डिफरेंट कास्ट हो कोई भी हो, उन सबको प्रमोट किया जाएगा। यानी कि उन्हें financial, economic, social development services provide की जाएँगी। यानी कि उनकी इनकम क्वालिटी और क्वालिटी ऑफ लाइफ को इंक्रीज किया जा सके। यानी कि इनकम को इंक्रीज करके जब इनका सामान बेचेगा भाई साहब मार्केट मिलेगी तो इनकम जनरेट होगी और उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ इंक्रीज होगी। इसमें देखो सेल्फ हेल्प ग्रुप को बैंक कैपिटलाइज, कैपिटलाइज ये बैंक कैपिटलाइजेशन सपोर्ट प्रोवाइड की जाएगी, उन्हें लोन प्रोवाइड किया जाएगा बैंक के जरिए। मान लो उन्हें सेल्फ कोई अपना छोटा मोटा बिजनेस चलाना है और ये इसमें देखो इंश्योर किया जाएगा पर एनम एक लाख पर हाउस होल्ड, एक घर में कम से कम एक लाख रुपए की इनकम हो, यानी कि ये लखपति बन सकें, इसलिए स्कीम का नाम भी लखपति रखा है। तो ये एस्पिरेशनल और इंस्पिरेशनल होगा rural self help group women के लिए। नेक्स्ट टॉपिक है मुख्यमंत्री घसियारी कल्याण योजना। ये देखो यूनियन मिनिस्टर जो हमारे होम अफेयर्स मिनिस्टर हैं, यानी कि होम मिनिस्टर अमित शाह जी, उन्होंने लॉन्च किया है ये उत्तराखंड देहरादून से। जो भी कोऑपरेटिव सोसाइटीज हैं वो कंप्यूटर कंप्यूटराइजेशन किया जाएगा इनका। कोऑपरेटिव सोसाइटीज क्या होती हैं, देखो जैसे सेल्फ हेल्प ग्रुप होते हैं ऐसे कुछ ये होते हैं। कुछ लोग आते हैं भाई साहब कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाते हैं, अपने आपस में कोऑपरेट करते हैं। ये मान लो कोऑपरेटिव सोसाइटी बना ली, अब इनको मान लो लोन चाहिए तो ये इनको बैंक वगैरह सपोर्ट करते हैं कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को, इनको लोन प्रोवाइड करने के लिए। फिर आगे ये कोऑपरेटिव सोसाइटी जैसे बैंक की तरह काम करती हैं, ये जो भी इसके मेंबर होते हैं उनको लोन वगैरह देती हैं, कर्ज देती हैं उन्हें, समझ गए। ऐसे कोऑपरेटिव सोसाइटी मतलब अपने खुद की हेल्प ही करना इनका मेन काम है, कोऑपरेट करना एक दूसरे को। देखो ये भाई साहब जो ये है चारा फॉडर, जो गाय भैंस वगैरह चरते हैं, ग्रेजिंग करते हैं, ये चारे की कमी हो जाती है, फॉडर की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से जब चारे की कमी होगी तो ये पशु ये जो चारा नहीं खा पाएँगे, दूध अच्छे से नहीं दे पाएँगे, तो जो लोग ये पशुओं को पालते हैं उनकी तो लाइवलीहुड भाई साहब खतरे में हो जाएगी, वो तो पैसे इसी से कमाते हैं दूध वगैरह बेच के। तो इनकी लाइवलीहुड सिक्योर करना मेन काम है इस स्कीम का। देखो इसमें तीन प्रोग्राम स्टार्ट किए गए हैं। एक तो जो रीजनल लेवल पे पैक्स होते हैं, प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी, एक तरह से मान लो कोऑपरेटिव सोसाइटी होती है उत्तराखंड में जितनी भी होंगी, ये कंप्लीट इनका कंप्यूटर कंप्यूटराइजेशन किया जाएगा, मतलब डिजिटली इनकी सारी इन्फॉर्मेशन होगी, रजिस्टर होंगे सारी इन्फॉर्मेशन। फिर इनको देखो डायरेक्ट लिंक किया जाएगा पैक्स को डिस्ट्रिक्ट बैंक से। ये सारी जो कोऑपरेटिव सोसाइटी है रीजनल लेवल पे, क्षेत्रीय लेवल पे, गाँव एरियाज पे, उनको डिस्ट्रिक्ट में जो जिले में बैंक होते हैं उनसे लिंक किया जाएगा, और डिस्ट्रिक्ट बैंक को स्टेट कोऑपरेटिव बैंक जो होते हैं उनसे लिंक किया जाएगा, और स्टेट कोऑपरेटिव बैंक को लिंक किया जाएगा नाबार्ड से। और नाबार्ड क्या है भाई साहब, नाबार्ड देखो 1982 में ये बनाया गया था नाबार्ड, ये इसलिए बनाया गया था ताकि कोऑपरेटिव सोसाइटी को ये प्रमोट करे, कोऑपरेटिव सोसाइटी जो होती है, और कोऑपरेटिव सोसाइटी फिर फार्मर वगैरह को, किसान वगैरह को लोन दे, यानी कि डायरेक्टली किसान को लोन नहीं देता नाबार्ड, कोऑपरेटिव सोसाइटी के जरिए बैंक के जरिए लोन देता है। ऐसे बैंकों को या कोऑपरेटिव सोसाइटीज को लोन देता है जो किसानों की सहायता करते हैं रीजनल लेवल पे। तो NABARD national bank for agriculture reconstruction development bank है ये। ये फार्मर की जो स्कीम वगैरह चली होती है उनको प्रमोट करने के लिए काम करता है। तो मुख्यमंत्री घसियारी कल्याण योजना ये लॉन्च की गई है किस लिए? ताकि जो फॉडर की एनिमल के लिए, पशुओं के लिए फॉडर की कमी हो जाती है हीली एरियाज में, अगर एडवर्स वेदर कंडीशन हो गई, अगर मान लो बारिश वहाँ पे नहीं हुई तो भाई साहब फॉडर नहीं उगेगा, यानी कि फॉडर नहीं उगेगा वहाँ पे, तो उनको फॉडर तो चाहिए ना, यहाँ पे न्यूट्रिशनल क्वालिटी तो चाहिए ना एनिमल्स को फीड करने के लिए, उन्हें खाना खिलाने के लिए। तो ये लगभग वन लाख फार्मर्स जो यहाँ पे रहते हैं कम से कम, उनको फ़ायदा करेगा, बेनिफिट बेनिफिट पहुँचाएगा। नेक्स्ट टॉपिक है Italy India strategic partnership in energy transition. अभी देखो जी ट्वेंटी समिट चल रहा है, कहाँ पे खत्म भी हो गया, लगभग तीस से इकतीस अक्टूबर को चला था ये इटली में। इटली एक भाई साहब ये देखो यूरोप का मैप, ये यहाँ पे यूरोप में ये है इटली, इटली है यहाँ पे। इटली में ये हुआ था जी ट्वेंटी का समिट, समिट का मतलब मीट, मीटिंग। तो जी ट्वेंटी में देखो नाइनटीन कंट्रीज हैं और इसमें एक यूरोपियन यूनियन इसका मेंबर है, इंडिया भी इसका मेंबर है, इंडिया चाइना भी इसके मेंबर है। तो इसमें देखो अभी जो मीटिंग हुई है वहाँ मीटिंग में इटली के प्रेसिडेंट की मारियो द्रागी और इंडिया के प्राइम मिनिस्टर की मीटिंग हुई वहाँ पे। इन्होंने बायलैटरल एग्रीमेंट किया दोनों ने। ये है भाई साहब प्राइम मिनिस्टर हमारे और ये इटली के प्रेसिडेंट। इन्होंने कहा कि हम एनर्जी पार्टनरशिप करेंगे एनर्जी ट्रांजिशन में। एनर्जी ट्रांजिशन का मतलब है जैसे एनर्जी के लिए एक दूसरे की कॉपरेट, मतलब एक दूसरे का कॉपरेट करना एक दूसरे को, और एनर्जी ट्रांजिशन में मतलब है कि जो फॉसिल फ्यूल से एनर्जी बन रही है अभी कोयले से, जिसकी वजह से पॉल्यूशन ज़्यादा होता है, तो हम इसे ट्रांजिशन करें, हम जो क्लीन एनर्जी है उसकी तरफ जाएं, सोलर एनर्जी की तरफ जाएं, यानी कि सौर ऊर्जा बनाएं। ये जॉइंट वर्किंग ग्रुप इन्होंने एक बनाया है, दोनों ने एमओयू साइन किया है। एमओयू का मतलब है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, यानी कि एग्रीमेंट ही समझ लो, समझौता। एनर्जी की फील्ड में कॉपरेट करेंगे। 30 अक्टूबर 2017 को देखो ये साइन हुआ था, ये जॉइंट वर्किंग ग्रुप, और इसको आगे प्रमोट करने के लिए अभी ये यहाँ पे एग्रीमेंट किया है दोनों कंट्रीज ने। ये देखो स्मार्ट सिटीज़ के एरियाज में mobility, smart grid, smart grid का मतलब है जो बिजली के खंभे लगे होते हैं ना, वही ग्रिड, उनको स्मार्ट बनाना। इलेक्ट्रिसिटी स्मार्ट का मतलब ये नहीं है जैसे स्मार्टफोन हो गया आपका इस तरह से कि जानकारी लगा सके कि कहाँ पे कितनी बिजली ट्रांसफ़र हो रही है। ऐसे जैसे स्मार्ट मीटर है, स्मार्ट मीटर मीटर होते हैं, जैसे स्मार्ट मीटर कैसे होते हैं, आपके घरों में जो मीटर लगे होते हैं अभी वो जनरल मीटर है, डिजिटल मीटर है या एनालॉग मीटर होंगे। अगर वो स्मार्ट मीटर होंगे तो ऐसे लगेंगे स्मार्ट मीटर कि जैसे आप आपके फ़ोन में रिचार्ज करवाते हो ना, कि आप जितना आपने रिचार्ज करवाया तब तक आपकी कॉलिंग होगी, ऐसे कुछ स्मार्ट मीटर होंगे कि जितना आपने रिचार्ज करवाया तब तक आपके घर में बिजली आती रहेगी, वरना बिजली ऑटोमेटिकली कट हो जाएगी। तो ऐसे ही कुछ स्मार्ट ग्रिड होंगे। इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन स्टोरेज सॉल्यूशन के इलेक्ट्रिसिटी अगर ज़्यादा जनरेट हो रही है तो उसको स्टोर कैसे करें, इसके सॉल्यूशन पे काम करेंगी दोनों कंट्री मिलके। इसमें देखो ग्रीन हाइड्रोजन को डेवलप करने के लिए भी और रिलेटेड ऐसी टेक्नोलॉजी हैं इनको डेवलप करने के लिए भी सपोर्ट करेगी इटली और इंडिया एक दूसरे कंट्री आपस में। ग्रीन हाइड्रोजन क्या है ये भी आपको मिल जाएगा इकोनॉमी की प्लेलिस्ट में, वहाँ पे जाके देख सकते हो उसका लेक्चर। और जो इंडिया का देखो टारगेट है रिन्यूएबल एनर्जी 2030 तक 450 गीगावाट तक हमें जनरेट करनी है। रिन्यूएबल एनर्जी मतलब नवीनीकरण ऊर्जा, जैसे सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, यानी कि सूरज से बनने वाली एनर्जी सोलर एनर्जी, हवा से बनने वाली बिजली विंड एनर्जी। तो ये इनकी वजह से देखो कोई जब हम हमारे यहाँ पे सबसे ज़्यादा 60 परसेंट से ज़्यादा जो बिजली बनती है वो कोयले से बनती है, कोल से। इंग्लिश में कोल बोलते हैं, हिंदी में कोयला। तो ये कोल वही है भाई साहब जो पहले रेल चला करती थी। इससे ही क्या है, कोयले से बिजली बनाते हैं, इससे पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा होता है, इससे जो फ्लाई ऐश है वो बहुत ज़्यादा निकलती है। फ्लाई ऐश ये मान लो राख जैसे उड़ती है एक तरह से, चूल्हे में से जब लकड़ी जलाते हैं तो इसी तरह से बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होता है इसकी वजह से। तो क्लीन एनर्जी का जो टारगेट इंडिया का उसको अचीव करने में भी सहायता मिलेगी। बस यही है इसमें। नेक्स्ट टॉपिक है इंडिया वेटिकन सिटी। देखो अभी हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी जी, वो जो होलीनेस पोप फ्रांसिस है उनसे मिले हैं इस सिटी में, वेटिकन सिटी में। वेटिकन सिटी ये मान लो एक कंट्री है, देश है, कहाँ पे? इटली के अंदर ही है भाई साहब। ये देखो इटली है, ये इटली हमने देखा कहाँ पे, ये वाला इटली देख रहे हो आप, गोल चक्कर में जो बना हुआ है ये ये देख रहे हो आप ये वाला, तो ये इटली है जो, यहाँ इटली में देखो रोम इसकी कैपिटल है और रोम के अंदर ही ये है वेटिकन सिटी, ये वाला इतना सा बहुत छोटा सा है ये वेटिकन सिटी। ये देखो पिछले टू डिकेड्स में, डिकेड्स में एक डिकेड में होता है दस साल, पिछले बीस सालों में ये इंडिया के प्राइम मिनिस्टर मिले हैं पोप से। पोप भाई साहब देखो जैसे धार्मिक गुरु हैं एक तरह से, ये मान लो पोप, पोप फ्रांसिस जो होते हैं, क्रिश्चियन जो धर्म है, क्रिश्चियन यानी कि ईसाई जो धर्म है, क्रिश्चियन रिलीजन, उसके ये रिलीजियस लीडर हैं एक तरह से। जो इन्होंने डिसीजन ले लिया पूरे वर्ल्ड वाइड जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है वो इसे मानती है इनके डिसीजन को, तो इनसे मिले हैं भाई साहब अभी। और इसके देखो ये खुद प्रेसिडेंट की तरह काम भी करते हैं वेटिकन सिटी के। वेटिकन सिटी एक अलग देश भी बन गया, रिलीजियस एक तरह से रिलीजियस कंट्री है ये। जून 2020 में देखो, जून, जून 2020 में नहीं, जून 2000 में हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं अटल बिहारी वाजपेयी जी, जो अब नहीं रहे इस दुनिया में, वो मिले थे पॉप से। और इंडिया और होली सी के जो फ्रेंडली रिलेशन है वो 1948 से ही है, स्टार्ट हो गए थे डिप्लोमेटिक रिलेशन। जो इंडिया में देखो सेकंड लार्जेस्ट पॉपुलेशन रहती है कैथोलिक की। ये कैथोलिक देखो कैथोलिक क्रिश्चियन होते हैं, जैसे आपने मुस्लिम में देखा होगा सुन्नी और शिया सेक्ट होती हैं, मतलब हिंदू में देखा है हिंदू को एक कम्युनिटी एक धर्म है, उसके अंदर बहुत सारी कास्ट हैं जाते हैं। ऐसे ही देखो सेक्ट बटी होती हैं डिफरेंट डिफरेंट रिलीजन में, जैसे बुद्धिज्म का एग्जाम्पल लगे उसमें बुद्धिज्म में भी बहुत सारी सेक्ट हैं, मेजर सेक्ट है महायान बुद्धिज्म और हिनायान बुद्धिज्म। ऐसे ही देखो इसमें भी कई सारी सेक्ट होती हैं। तो जो कैथोलिक जो क्रिश्चियन होते हैं उनकी एशिया में सेकंड लार्जेस्ट जो पॉपुलेशन है वो इंडिया में ही है। प्राइम मिनिस्टर ने देखो जो होलीनेस पोप फ्रांसिस है उनको इनवाइट किया है कि हमारे इंडिया में विजिट करने के लिए, और उन्होंने भी एक्सेप्ट कर लिया, इंडिया में विजिट करेंगे वो। वेटिकन सिटी के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। वेटिकन सिटी एक स्टेट है, यानी कि एक कंट्री है भाई साहब, लैंड लॉक कंट्री है, चारों तरफ भूमि से घिरी हुई है, इंडिपेंडेंट सिटी है ये।
और इटली में रोम जो कैपिटल है वहाँ पे लोकेटेड है। वेटिकन जो ये अलग से बना था कंट्री, ये बना था एक ट्रीटी हुई थी 1929 में। ट्रीटी का मतलब संधि हुई थी लेटरन ट्रीटी के नाम से। तब ये इंडिपेंडेंट बना था, इटली से इंडिपेंडेंट हो गया था कि अलग से ये अलग देश है भाई साहब। और देखो इसमें जो है डोमिनेंटली सॉवरेन अथॉरिटी है, ये फुल ओनरशिप है इसके पास और अपने डिसीजन खुद ले सकता है। और इंटरनेशनल कोई लॉ में मान लो खुद की सॉवरेंटी या अपने कंट्री में इसको इंटरनेशनल लॉ इम्प्लीमेंट करने नहीं करने हैं। स्पिरिचुअल इंडिपेंडेंस है इसकी। 49 हेक्टेयर हेक्टेयर का एरिया है इसका, 49 हेक्टेयर का एरिया और eight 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 hundred twenty five इसकी टोटल पॉपुलेशन है 825, 825, मतलब सबसे स्मॉलेस्ट स्टेट है ये एरिया वाइज और पॉपुलेशन वाइज पूरे वर्ल्ड में। तो एक कंट्री यही है मान लो बस, और यही लेक्चर में आज के टॉपिक यही थे बस।